Hello friends, so welcome to my new video. So आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ fragrances के बारे में। बेसिकली बात ये करना है कि अपने पास आज के डेट में बहुत सारे चॉइसेस हैं, तो कभी-कभी अपने को समझ नहीं आता। मुझे लगा कि ऐसे टॉपिक पर एक वीडियो बनाना चाहिए। लोगों ने बनाए हैं, पर मैं थोड़ा डिफरेंट तरीके से आपको बताना चाहता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ-कुछ fragrances को अलग-अलग जगहों पर रखा है, ठीक है। तो बने रहिए मेरे साथ, देखते हैं कि क्या रीज़न है जो मैंने एक सॉर्टिंग इसकी अलग से की है, ये क्या चीज़ है भला। तो सबके बारे में बात करेंगे। तो बात ये करना है कि हमें कभी पता नहीं होता कि हमारी क्या रिक्वायरमेंट है, और जब हमें पता नहीं होता, हमें हमारे पास कोई क्लैरिटी नहीं रहती, तो हम कुछ भी ख़रीदते हैं, बिना सोचे समझे ख़रीदते हैं, ख़रीदते जाते हैं। बट हमें अपना रिक्वायरमेंट नहीं पता, हमें पता नहीं कि हमें क्या लेना चाहिए, क्या अच्छा है क्या नहीं है, हमारी चॉइसेस क्या हैं, मुझे क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है। लेके हम Perfume को रख तो नहीं देंगे, लेके डिओड्रेंट को हम रख तो नहीं देंगे, वो क्या मेरे काम आएगा नहीं आएगा, तो उन सब के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, पहला सवाल ये आता है हम सबके मन में कि हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, क्या डीओ से Perfume में अपग्रेड करना चाहिए? तो बहुत सही सवाल है। देखिए दोस्तों, मैं आपके सामने इन तीन डिओज़ को रख रहा हूँ फ़िलहाल। मेरे पास और भी हैं, बट सिर्फ प्रेजेंटेशन के लिए तीन काफ़ी है। तो मैंने तीन को क्यों आपके सामने प्रेजेंट किया है, because जो डीओ, जो भी लोग डीओ लगाते हैं और उनका काम चल जाता है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि डीओ से आपका काम चल जाता है। मेरा भी काम चल जाता है, लेकिन मैंने फिर भी इतने सारे परचेजिंग की है। आप ये देख सकते हैं, ये फ्रांस का, फ्रांस से मैंने लिया था, Paris से लिया था। और ये कुछ डिज़ाइनर हैं, कुछ टेस्टर्स हैं। तो क्या मेरा काम डीओ से चल सकता है? आपको, आपकी बॉडी केमिस्ट्री आपको सबसे अच्छा पता होगा। अगर आपका काम चल जाता है तो वेल एंड गुड, उससे ऊपर आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। Because लोग ये नहीं देखते हैं कि आपने क्या Perfume लगा ला, लगाया है, आप कैसा स्मेल कर रहे हैं। वो ये देखते हैं कि आप कैसे इंसान हैं, आपका दूसरों के साथ आपका बर्ताव कैसा है, बिहेवियर कैसा है, आपका स्वभाव कैसा है।
लोग इसकी तरफ ज़्यादा आकर्षित होते हैं। हाँ, अगर आपकी पर्सनालिटी अच्छी है, आप एक अच्छे इंसान हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप अट्रैक्टिव हैं, तो ये उस पर कॉम्प्लीमेंट करता है। Perfumes आपको आपकी पर्सनालिटी पे कॉम्प्लीमेंट करता है। तो अगर आप Perfumes को समझते हैं कि हाँ, मैं एक ऐसा पर्सन हूँ और मुझे ये सूट करेगा या फिर ये सूट करेगा या ये सूट करेगा, तो डेफिनेटली आप लीजिए। मैं आपको मना नहीं कर रहा लेने से, मैं कोई डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ। लेकिन अगर आपका काम इससे चल जाता है और आप, आप कॉन्फिडेंट हैं तो बे बेझिझक आप ये यूज़ करिए। इससे ऊपर आपको अपग्रेड करने की कोई ज़रूरत नहीं। Perfume is a luxury but not a necessity. आप ये एक बात याद रखिए, वन लाइनर है, आपको याद रहना चाहिए। कोई बहुत बड़ी बात मैंने नहीं बोली है। तो अपना सेकंड क्वेश्चन आता है, कॉम्प्लीमेंट के लिए Perfume लगाना चाहते हैं या सच में आपको fragrances की नॉलेज है? हाँ, तो बहुत लोग ये समझते हैं कि हाँ, मुझे कॉम्प्लीमेंट्स चाहिए तो इसके लिए मुझे अपग्रेड करना चाहिए डिओज से Perfumes में, तो मेरा ये मोटिव है लेने का। ठीक है, बहुत लोग ऐसा सोचते हैं, बट मेरा ये कहना है कि कॉम्प्लीमेंट्स के पीछे ना भागें। मुझे लास्ट टाइम कब कॉम्प्लीमेंट मिला था, आज 2023 है, मैं मुझे लास्ट टाइम कॉम्प्लीमेंट मिला था 2019 में, जब मैंने डेनवर का हैमिल्टन डिओ लगाया था। तो मेरे कलीग ने आके बोला था कि यू आर स्मेलिंग गुड, क्या लगाया आपने? उसके बाद मैंने पचासों fragrances लिए ख़रीदे हैं, बट कॉम्प्लीमेंट फैक्टर नहीं मिला। मतलब इंडिया में कॉम्प्लीमेंट्स मिलना थोड़ा मुश्किल होता है, बट अगर आप कॉम्प्लीमेंट के लिए Perfume ले रहे हैं तो I guess आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये ना ही ले तो बेहतर होगा, क्योंकि जनरली आपको इंडिया में कोई कॉम्प्लीमेंट्स इतने ईजीली नहीं मिलते हैं। हाँ, हो सकता है कि आपके कुछ fragrances enthusiast फ्रेंड्स हों, तो Fragrance कम्युनिटी एक अलग चीज़ है दोस्तों। वहाँ पर लोग काफ़ी कुछ समझते हैं, उनकी जो थिंकिंग होती है वो Fragrance से रिलेटेड वो थोड़ी अलग होती है जो आम इंसान होते हैं। तो आम ज़िंदगी में आप कॉम्प्लीमेंट्स के लिए तो fragrances ना ही ख़रीदें, मेरा ये सजेशन है, पैसे बचाएं। हाँ, अगर आपको Fragrance की नॉलेज है तो आपके सामने मैं ये तीन Perfume दिखा रहा हूँ ज़ारा के। ज़ारा 8.0 एक फ्रेश कैटेगरी का Perfume है, ज़ारा 9.0 एक पाउडरी Perfume है, और एक ज़ारा का रिच वार्म एडिक्टिव है। ये थोड़ा chocolatey powdery sweet kind of perfume है जो कि विंटर बेस्ड Fragrance है। तो ज़ारा 9.0 एंड रिच वार्म एडिक्टिव आपका विंटर Fragrance है। विंटर क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि आप समर में लगाएंगे तो पाउडरी Fragrance, स्वीट Fragrance थोड़ा क्लॉइंग हो जाता है। तो 8.0 विंटर के लिए परफेक्ट, समर के लिए परफेक्ट है, और ये दोनों फॉल विंटर के लिए ठीक है।
तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपको नॉलेज है fragrances की तो आप इससे इस पे अपग्रेड कर सकते हैं या इससे इन पे अपग्रेड कर सकते हैं। ये अजमल का ब्लू है जो कि एक फ्रेश कैटेगरी Perfume है, और ये अल दिरघम है जो कि अल अर्दल ज़ाफ़रान की तरफ से आता है। ये यूएई का एक ब्रांड है, काफ़ी अच्छा इसका सेट प्रोफाइल है दोस्तों, मज़ा आ जाता है इसको लगा के, तो मज़ा आ जाता है। अगर आपको मज़ा चाहिए तो बेशक आप इन पे जाइए, इन पे जाइए। अगर आपको मज़ा आता है तो मज़ा आना एक इंपॉर्टेंट बात है। अगर आपको मज़ा नहीं आता है Fragrance लगा के, देन दीज़ आर इनफ. तो मेरा ये कहना है कि आप डीओ लगाइए। अगर आपको fragrances थोड़े क्लॉइंग लगते हैं, आपको ज़्यादा हार्श पसंद नहीं है, और अगर आप एक अच्छा स्मेल करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी बॉडी केमिस्ट्री है कि ऐसी है कि आप डीओ ना लगाएंगे तो आपकी, आपसे बदबू आएगी, अगर आपके आसपास वालों को अच्छा नहीं लगेगा, तो वैसे सिचुएशन में मैं कहूँगा कि आप Perfume डिओज़ लगा सकते हैं, Perfume भी लगा सकते हैं। बट आपकी अपनी अपनी रिक्वायरमेंट होती है, सबकी अपनी रिक्वायरमेंट होती है, उस हिसाब से आपको सेलेक्ट करना चाहिए कि आपको, आपको क्या लेना है। हाँ, अभी तीसरा सवाल आता है कि कितने पैसे खर्च करें। हाँ, खर्च करने की बात है तो ये 200 से 250 के बीच में आता है। ये पर बॉटल मैंने ये जैसे कॉम्बो पैक में लिया था तो मुझे 1700-1800 में आपको ज़ारा 8.0 एंड 9.0 का कॉम्बो आ गया था। Rich warm addictive and intense dark exclusive का एक कॉम्बो पैक लिया था मैंने ज़ारा के मॉल से। तो ज़ारा ये कैसा Fragrance है, इसकी थोड़ी सी बात कर लेते हैं दोस्तों। ये एक स्पेनिश ब्रांड है, स्पेन से, स्पेन की कंपनी है ज़ारा, आप देख सकते हैं। और ये ओदर टॉयलेट कॉन्सेंट्रेशन में आता है। ये तीनों, तीनों Fragrance EDT concentration में है, बट इनकी लॉन्जिविटी एंड प्रोजेक्शन काफ़ी अच्छी है। मैं ये कहूँगा EDT concentration में अगर देखा जाए तो। वैसे EDT अमूमन थोड़ी वीक होती है प्रोजेक्शन में और लॉन्जिविटी में, बट ज़ारा के साथ ये बात नहीं है। हाँ, तो मैं कहाँ था, मैं था कि कितने पैसे खर्च करें। तो ये 1700-1800 में आ जाता है, ये 200-250 में आ जाता है। ये हमारे कुछ इंडियन ब्रांड्स हैं, ऋतिक हैं जिनका MOTOX चैनल है, उन्होंने ये तीन fragrances उनसे मैंने लिए थे। हाँ, ये, ये आप में ये मत समझना कि मैं, मैं कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो बना रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। ये हेवन दफ्त की तरफ से आने वाला एक चीफ है। हाँ, तो ये जो है ये तीनों ये 500 ईच पड़ेगा आपको अगर आप लेते हैं, दोनों से परचेज़ करते हैं तो। और ये 30 एम एल के क्वांटिटी में आता है। काफ़ी अच्छा Perfume है दोस्तों। गोल्डन वुड्स मुझे इन तीनों में सबसे अच्छा लगा और थोड़ा चॉकलेटी है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स नोट्स है इसके। अगर आपको चाहिए नोट्स तो मैं यहाँ डाल दूँगा, वैसे उनके चैनल पर आपको मिल जाएगा।
तो ये गोल्डन वुड्स हो गया, ये वनीला हो गया। वनीला बिल्कुल आइसक्रीम जैसा स्मेल करता है, मज़ा आ जाता है इसको लगा के। थर्टी एम एल कॉन्सेंट्रेशन में ये भी आता है पाँच सौ रुपये में, काफ़ी दिन चल जाएगा थर्टी एम एल अगर आप उसको सही से लगाते हैं तो। ऐसा ना कि आप इससे नहा लें, चार पाँच स्प्रेज काफ़ी हैं। ये एक गीली रशियन करके उन्होंने कुछ निकाला है और ये रशिया का फ्लैग लगाया है, तो इनके हिसाब से ये थोड़ा फ्रेश कैटेगरी है। काफ़ी मिनिमल से प्रेजेंटेशन में आपको मिलेगा ऐसा। और इससे थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो हाँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ऊपर जाएंगे, ऊपर मतलब कि आप पैसे के हिसाब से ऊपर जाएंगे। सेंट प्रोफाइल ये काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छी लास्टिंग है और ये अपना मेड इन इंडिया ब्रांड है। ये दोनों, ये मुंबई बेस्ड ब्रांड है और ये ऋतिक का बनाया हुआ Perfumes है जिनका MOTOX चैनल है। हाँ, इससे ऊपर थोड़ा महंगा अगर आप लेना चाहेंगे तो मैं तो आ, आ, ये जैसे अजमल है, ये एक इंडियन ब्रांड है, लेकिन ये सब मेड इन यूएई है क्योंकि इनका जो सेटअप है मैन्युफैक्चरिंग ये यूएई का है, लेकिन बेसिकली वो लोग इंडिया से हैं। ये मैंने ऑलमोस्ट एक साल पहले लिया था और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट हो गया। इसकी शेल्फ़ लाइफ मैंने बढ़ा दी थी, इतना ज़्यादा यूज़ नहीं किया था, चार पाँच दस स्प्रेज के बाद मैंने इसको रख दिया था, जिसको मैसरेशन बोलते हैं दोस्तों। ऑक्सीडेशन एक प्रोसेस होता है, ऑक्सीडेशन का प्रोसेस होता है मैसरेशन, जो कि थोड़ी सी इसकी परफॉर्मेंस को इन्हांस कर देता है। मैसरेशन के बारे में आपको जानना है तो आ, मैं एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन देता हूँ। जैसे कि आपने कोई Perfume को यूज़ किया, यूज़ करने के बाद थोड़ा सा एयर का गैप आ गया इसमें, एयर गैप आ गया तो थोड़ा सा ऑक्सीडेशन इसमें होने लगा। ऑक्सीडेशन होने से कभी-कभी Perfumes स्ट्रॉन्ग आ जाते हैं, ज़रूरी नहीं कि हर बार होंगे, बट कभी-कभी हो जाते हैं। ये अल दिरगम है, ये काफ़ी अच्छा Perfume है अल्दर ज़ाफ़रान कंपनी की तरफ से, फ्रूटी है और काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है। इसको मैंने लिया था Fragaholic से, Fragaholic Ashish का चैनल है, यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा, वहाँ से मैंने लिया था। और भी सेलर्स हैं जो जहाँ से आपको मिल जाए, जो कि आपको ये प्रोवाइड करा देंगे। Ankur से भी शायद मिल जाएगा, वो उनका MOM Perfumes करके एक चैनल है। तो इसके साथ क्या कहानी है दोस्तों कि इसके साथ एक ट्वेंटी एम एल का आपको एक बॉटल फ्री आता है, टिक टैक। तो वो थोड़ा स्पिल कर गया था इसके बॉक्स पर, लेकिन उस बॉक्स को मैंने फेंका नहीं, उसको मैंने अपने कार के सीट के नीचे डाल दिया और वो ऑलमोस्ट बीस पच्चीस दिन तक वो काफ़ी अच्छा स्मेल करता रहा। तो फ्रूटी प्रोफाइल है, काफ़ी अच्छा है। मैं तो मानता हूँ कि महंगे महंगे डिज़ाइनर और नीश ब्रांड्स भी शायद ऐसा क्वालिटी ना दे पाएँ जो मुझे इसमें मिल रहा है। तो वही मैं कहना चाहता हूँ कि आपको ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप को नॉलेज है fragrances की, अगर आप सोर्सेज आपके पास हैं तो आप कम पैसे में भी अच्छे परफ्यूम्स ले सकते हैं। क्या क्लोन परफ्यूम्स की क्वालिटी अच्छी होती है? ये एक चौथा सवाल है। मैं आपके सामने हूँ और ये जो आपका अल है, इसको शनेल के अल्यूर होम स्पोर्ट का क्लोन माना जाता है। मैंने वो तो यूज़ नहीं किया शनेल का अल्यूर होम स्पोर्ट, लेकिन इसके बारे में क्या बताऊँ दोस्तों, इसकी क्वालिटी लाजवाब है। तो बेशक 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 आप इस पे जा सकते हैं। अजमल ब्लू को ब्लू दे शनेल का क्लोन मानते हैं, पता नहीं ब्लू दे शनेल को भी मैंने ट्राई नहीं किया, बट ये जब मैंने स्टार्टिंग में लिया था वीक था इसका थोड़ा परफॉर्मेंस, बट अभी काफ़ी स्ट्रांग हो गया, काफ़ी अच्छा हो गया, तो एक अच्छा चॉइस आपके लिए हो सकता है। तो इनकी क्वालिटी, क्या इनकी क्वालिटी अच्छी है? बेशक अच्छी है, मैं इनको यूज़ करता हूँ, परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी है, आप इसको लगा सकते हैं। ऑयल्स जो सोर्स करते हैं अजमल और अर्दल ज़ाफ़रान, तो ये थोड़ा ठीक क्वालिटी के होते हैं। हाँ, आपको ऐसी क्वालिटी तो नहीं मिलेगी जो आपको यहाँ मिल रही है, बट इनकी क्वालिटी भी ठीक ठाक होती है। क्या महंगे आपका, हाँ ये पांचवा सवाल है कि क्या महंगे डिज़ाइनर परफ्यूम्स लेने चाहिए? अगर आपको नॉलेज है दोस्तों, मैंने आपको बोला कि आपको fragrances की नॉलेज होनी चाहिए तो आप ले सकते हैं। मैंने, मेरे पास ये दो one of the best smelling perfumes है डिज़ाइनर में। अगर आपको ज़्यादा पैसा नहीं लगाना, ये छः हज़ार के आसपास दोनों आते हैं और ये एक टेस्टर है, अगर आपको ये मिल जाए तो क्या ही बात है। ये ट्वेंटी थ्री हंड्रेड में मैंने लिया था, वर्साचे ड्रीमर का टेस्टर है, आ, मैंने Ankur से लिया था जिनका MOM PERFUMES चैनल है। तो अगर आपको ऐसा कुछ मिल जाता है तो definitely you can go for it. और लास्ट में ये मैं बताना चाहूँगा कि मैं अपने काम के सिलसिले में मुझे फ्रांस जाना हुआ था, Paris से मैंने ये लिया था। तो ये वहाँ का लोकल ब्रांड है Fragonard करके, और ये तीनों Perfume कंसंट्रेशन में आता है। काफ़ी अच्छा Fragrance है दोस्तों, काफ़ी अच्छी सेंट प्रोफाइल है इसकी, और फ्रूटी है, मस्की है। डायमंड में आपको रोज़ एंड मस्क मिलेगा, बेले दे न्यूई में आपको जैस्मिन मिलेगा, बेले चेरी में आपको रोज़ एंड जैस्मिन का कॉम्बिनेशन मिलेगा। तो दोस्तों मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप अपनी रिक्वायरमेंट को समझें। आपका काम अगर इससे चल रहा है तो आपको इसकी या इसकी या इसकी या इनकी कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आप इंडियन ब्रांड में कुछ लें तो ये डेफिनेटली मैं रिकमेंड करूँगा। MOTOX का ये जो परफ्यूम्स हैं, फाइव हंड्रेड की रेंज में थर्टी एम एल में आपको काफ़ी अच्छा क्वालिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। हेवन दफ्त नाइन हंड्रेड वन थाउजेंड के रेंज में हंड्रेड एम एल का काफ़ी अच्छा इनका चीफ Perfume आता है। uh, मुझे काफ़ी पसंद है ये। Fresh on the top and musky in the end. तो ये कहना था दोस्तों कि आप अपने रिक्वायरमेंट समझिए। अगर आपका बॉडी केमिस्ट्री आपकी, आपको पता होनी चाहिए, उस हिसाब से आप अपने fragrances को चूज़ कर सकते हैं। अपग्रेड करिए अगर आपको लगता है कि अपग्रेड करना चाहिए, बट Perfumes में ज़्यादा खर्च करने चाहिए ये मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि आजकल क्लोन्स भी अच्छी क्वालिटी के आने लगे हैं। तो आप समझिए, देखिए, आपके पास रेफरेंसेस काफ़ी सारे हैं। आजकल यूट्यूब अमूमन काफ़ी कॉमन हो गया है, तो आपको नॉलेज की भी कोई कमी नहीं होगी। तो definitely you can go ahead with the clones. और हाँ, अगर आपको क्वालिटी ही चाहिए तो definitely you can buy this designer houses. काफ़ी अच्छी क्वालिटी है दोनों। ये कार्डमम ऑन टॉप है, टॉफ़ी है इस नोट, इसके नोट्स में। अज़ारो द मोस्ट वांटेड है ये, काफ़ी बढ़िया इनकी क्वालिटी है। और ये है गिरलेन का, गिरला का लो मीडिया एल ई डी पी, काफ़ी अच्छा Fragrance है ये भी, मज़ा आता है इसको लगा के दोस्तों। तो this is nothing like but a quality in a bottle. तो मुझ मैं काफ़ी इम्प्रेस्ड हूँ इनसे। ये देखिए दोस्तों, ये इसकी क्वालिटी है, ये चेरी है, आलमंड है, काफ़ी अच्छा, काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी है इसकी। तो यही कहना चाहूँगा दोस्तों कि आप अपने रिक्वायरमेंट को समझिए और अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप अपने fragrances को चूज़ करिए। तो मिलते हैं अगली बार किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय।